इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSB Head Constable की भर्ती जो आई थी मिनिस्ट्रियल की 2021 में 22 आठ 2021 से जो इसके फॉर्म अप्लाई हुए थे तो बच्चों ने इसमें फॉर्म भरा था। तो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि इसका एडमिट कार्ड कब आएगा और इसमें क्या क्या मांगा गया था, फुल डिटेल से बताने वाले हैं। आप लोग इधर उधर भाग रहे हो और वीडियो ढूंढ रहे हो, आपको कुछ भी नहीं मिल रहा, गूगल पर सर्च कर रहे हो, तो इसकी फुल जानकारी देने वाले हैं। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें दोस्तों, यार शेयर भी करें। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, सबसे पहले यहाँ पर इसमें फिजिकल होने वाला है। फिजिकल में कितनी आपकी रनिंग होगी वो भी आपको बताने वाले हैं। फिजिकल में अगर गाइज बात की जाए तो जो मेल हैं, मेल कैंडिडेट, उनके लिए यहाँ पर जो लड़कों के लिए रखी गई रनिंग 1600 मीटर जो है साढ़े छः मिनट में रेस रखी गई। लड़कियों के लिए आठ सौ आठ सौ मीटर जो रेस रखी गई वो चार मिनट में रखी गई है।
तो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता कि 115 वैकेंसी थी, वैकेंसी बहुत कम थी, ऑल इंडिया के लिए वैकेंसी थी। तो पहला प्रोसेस इसमें आपका रहने वाला है, जो कि यहाँ पर पहले आपका होगा फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद एग्ज़ाम होगा, उसके बाद जो है आपका स्किल टेस्ट जो टाइपिंग इस पर मांगी गई थी 25 वर्ड पर मिनट वो होने वाला। उसके बाद मेडिकल होगा, उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनने वाली है। अगर गाइज बात की जाए इसमें सैलरी क्या रहेगी, सैलरी आपको क्या मिलने वाली है, तो सैलरी हमें यहाँ पर आपको जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से आपकी स्टार्टिंग होगी, इक्यासी हज़ार सौ रुपये पर जो है पर मंथ आपको सैलरी मिलने वाली है। अगर गाइज बात की जाए क्वेश्चन यहाँ पर जो है बहुविकल्पीय टाइप आएंगे, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप, और यहाँ पर क्वेश्चन आपके सौ रहने वाले हैं, जो कि पेपर आपका ऑफलाइन होगा यहाँ पर। और क्या-क्या पूछा जाएगा, तो आपका ये सिलेबस हो गया, सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा, गणित पूछी जाएगी जो कि आपकी, और सामान्य हिंदी या इंग्लिश, और यहाँ पर जो है रीजनिंग, चार सब्जेक्टों से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
आपको टाइम यहाँ पर दो घंटे मिलने वाला है, क्योंकि दो घंटे आपको टाइम बहुत मिलेगा। रनिंग की गाइज बात की जाए तो रनिंग जो है 1600 मीटर जो है साढ़े छः मिनट कैंडिडेट के लिए रखी गई। जो लड़के कैंडिडेट हैं मेल, उनके लिए क्योंकि रनिंग का टाइम बहुत बढ़िया रखा गया है, क्योंकि इसमें कोई भी रेस मार सकता है। और गाइज बात की जाए इसमें लड़कियों की, तो लड़कियों की आठ सौ मीटर जो रेस चार मिनट में रखी गई रही, तो जो कि बहुत ही टाइम दिया गया है। तो गाइज यहाँ पर मेन मुद्दा हो, हो रहा है कि इसका एडमिट कार्ड कब आएगा, फिजिकल कब होगा। तो गाइज इस बात जो है हम फिजिकल के ऊपर ही बात कर रहे हैं। तो फिजिकल जो गाइज एक, एक हमारे जानने वाले थे SSB Head Constable में, मैंने उससे उनसे बात की कि इसका एडमिट कार्ड कब तक आ, आ सकता है। तो इससे पहले भी एक बार जो है SSB की वैकेंसी निकली थी। तो मैं फ़िलहाल अपनी जानकारी के मुताबिक बता रहा हूँ। तो यहाँ पर इसका एडमिट कार्ड है जो मार्च के बाद यहाँ पर आने वाला है, अप्रैल में इसका एडमिट कार्ड आ जाएगा। जो जो लोग तैयारी बच्चे कर रहे हैं वो तैयारी करते रहें, क्योंकि इसका एडमिट कार्ड आएगा, आप लोगों को फिजिकल के लिए बुलाया जाए, उसके बाद आपका रिटर्न होने वाला है। तो गाइज इसका एडमिट कार्ड जो है अप्रैल लास्ट में या फर्स्ट में वीडियो आप लोगों को मिलते रहेंगे। Thank you guys.